हेलो एनिमे गैंग, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ Demon Slayer Season 4 यानी हशीरा ट्रेनिंग आर्क के एपिसोड 2 और 3 को, जिसमें मांगा के 130 से लेकर 133 चैप्टर्स तक कवर होंगे। अगर आपने इससे पहले का सीजन स्वॉर्डस्मिथ विलेज आर्क या इस सीजन का एपिसोड नंबर 1 नहीं देखा है तो आप उसे पहले देख लें। उन वीडियोस की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। अब चैप्टर 130 की शुरुआत होती है जहाँ स्पेशल ट्रेनिंग यानी हशीरा ट्रेनिंग शुरू हो गई थी। इस ट्रेनिंग में जो लोअर रैंक होती है हशीरा से नीचे, वो सभी हशीरास के साथ ट्रेनिंग करते हैं। हमें बताया जाता है कि वैसे तो हशीरा किसी को ट्रेन नहीं करते क्योंकि वो काफी बिजी रहते हैं। उनका काम बड़े रीजन्स को डीमन से बचाना, उनके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना है। पर जब से नेजुको ने सूरज की रोशनी में चलना शुरू करा है तब से डीमन पूरी तरीके से गायब हो गए हैं। इसलिए अब हशीरा रात में थोड़ी सी ड्यूटी करते हैं और दिन में छोटे रैंकर्स को ट्रेन करते हैं। ये सब बातें जेनित्सु तांजीरो को बता रहा था। तांजीरो कहता है ये तो काफी बढ़िया है, जिस पर जेनित्सु कहता है ये बढ़िया नहीं है, ये जहन्नुम है, मतलब अभी भी जेनित्सु बदला नहीं है। तांजीरो कहता है ये काफी बढ़िया है, अगर हम अपने से हाई रैंक वाले के साथ ट्रेन करेंगे तो हम जल्दी स्ट्रॉन्ग बन जाएंगे। जिस पर जेनित्सु गुस्से में आ जाता है। वो तांजीरो के सिर को पकड़कर काटने लगता है और कहता है अगर तुम्हें ये ट्रेनिंग वाला आइडिया पसंद है तो अब हम दोस्त नहीं है। वो ये भी कहता है कि तांजीरो तुम तो यहाँ आराम करोगे पर मुझे वहाँ पर ट्रेनिंग करनी होगी। फिर जेनित्सु यहाँ से गुस्से में जाने लगता है। तांजीरो उसे रोकता है और बताता है कि, कि कैसे उसने उसकी थंडर ब्रीथिंग का यूज करा था अपर रैंक 4 के खिलाफ और उसे thank you कहता है कि उसने उसे ये टेक्निक सिखा दी थी। जेनित्सु ये सुनकर खुश हो जाता है पर वो साथ में ये भी कहता है कि तुम ये सब कहकर मेरा मूड चेंज नहीं कर सकते। तभी यहाँ एक कासुकाई क्रो आ जाता है जो तांजीरो के लिए एक लेटर लाया था। ये लेटर मास्टर कगाया ने भेजा था। जेनित्सु भी यहाँ से चला जाता है। इसके बाद तेंजिन को दिखाया जाता है जो कुछ Demon Slayer को ट्रेन कर रहा था। वो इन सभी से काफी नाराज था क्योंकि ये ट्रेनिंग सही से नहीं कर रहे थे। इसके बाद हमें बताया जाता है कि हशीरा ट्रेनिंग किस प्रकार से होती है। इस ट्रेनिंग में सबसे पहले फिजिकल फिटनेस टेंजिन करवाता है। इसके बाद फ्लेक्सिबिलिटी की ट्रेनिंग मित्सुरी करवाती है, हाई स्पीड मूवमेंट की तोगीतो, स्वॉर्ड्समैनशिप की सानेमी, इन्फिनिटी अटैक्स की ओबानाई और लास्ट में स्ट्रेंथ की ट्रेनिंग ग्योमी करवाता है। इस ट्रेनिंग का हशीरा को भी फायदा था क्योंकि इस लड़ाई से वो अपनी हार्ट बीट और बॉडी के टेम्परेचर को बढ़ाना चाहते थे जिससे उन पर Demon Slayer मार्क आ सके और जिन पर ये Demon Slayer मार्क है वो उसे मेंटेन करने की कोशिश कर रहे थे। पर एक हशीरा इन सभी चीजों से दूर था और वो गियू था। इसके बाद गियू को दिखाया जाता है जो कि अकेला बैठा हुआ था। वहां उससे मिलने तांजीरो आता है। तांजीरो अपनी ट्रेनिंग के बारे में बताता है और पूछता है जब वो ठीक हो जाएगा क्या वो उसके साथ ट्रेन कर सकता है, जिस पर गियू मना कर देता है। तांजीरो से पूछता है कि तुम इतने गुस्से में क्यों हो। गियू बताता है कि वो इसलिए गुस्सा है क्योंकि तांजीरो ने अभी तक वाटर ब्रीथिंग को मास्टर नहीं किया था। गियू चाहता था कि तांजीरो जल्दी से जल्दी वाटर हशीरा बन जाए। वो कहता है अभी कोई वाटर हशीरा नहीं है, किसी को ये रोल निभाना होगा। तांजीरो कहता है तुम हो तो वाटर हशीरा, जिस पर गियू मना कर देता है कि वो वाटर हशीरा नहीं है। इसके बाद हमें पता चलता है कि मास्टर ने उस लेटर में क्या लिखा था। उन्होंने लिखा था कि वो गियू से बात करना चाहते हैं पर उनकी हालत बहुत खराब है। मास्टर को डर था कि जल्द ही मुजान हमला करेगा और अगर गियू ऐसे ही अलग भागता रहा तो उनके लिए दिक्कत होगी। वो तांजीरो से उससे बात करने के लिए कहते हैं ताकि वो उसे समझा सके। तांजीरो ये काम करने के लिए मान जाता है। वो दिन रात गियू के पीछे पड़ा रहता है। वो उससे बात करने की कोशिश करता है।
गियू भी उससे दूर भागता रहता है। फिर चार दिन बाद गियू फाइनली रुक जाता है और तानजीरो को बताता है कि उसने फाइनल सिलेक्शन पास नहीं किया था। वो बताता है कि जिस साल उसने फाइनल टेस्ट दिया था उस समय उसका एक दोस्त था जिसका नाम साबितो था। गियू और साबितो की दोस्ती काफी बढ़िया थी। उन दोनों ने फाइनल टेस्ट साथ में दिया था। उस साल टेस्ट में सिर्फ एक लड़का मारा गया था, वो साबितो था। साबितो इतना ताकतवर था कि उसने अकेले सारे डीमंस को मार दिया था और सभी की जान भी बचाता जा रहा था, पर अनफॉर्चुनेटली उसे उस लास्ट डीमन ने मार डाला था जिसको उरोकोडाकी ने कैद किया था। वहां पर गियू को बस ये ध्यान था कि पहले ही डीमन ने आकर उसे घायल कर दिया था। साबितो उसे बचाकर एक लड़के के पास छोड़ जाता है, फिर और लोगों की मदद करने के लिए निकल जाता है। फिर उसके बाद जब उसकी आंख खुलती है तो सात दिन का फाइनल टेस्ट कंप्लीट हो गया था और गियू उसमें पास था। पर गियू सोचता है कि उसने एक भी डीमन को नहीं मारा था फाइनल टेस्ट में, बल्कि उसकी जान तो साबितो ने बचाई थी, इसलिए वो खुद को Water hashira नहीं मानता था। वो तानजीरो से भी कहता है कि तुम्हें किसी हशीरा से ट्रेनिंग लेनी चाहिए और ना मैं अपने मार्क को जागृत कर सकता हूँ। साबितो होता तो वो जरूर कर लेता। अब चैप्टर 131 की शुरुआत होती है जहाँ तानजीरो गियू के दर्द को समझ पाता है, क्योंकि जिस प्रकार गियू सोचता है कि साबितो की जगह अगर वो मर जाता तो अच्छा रहता, साबितो उससे ज्यादा ताकतवर था। उसी प्रकार तानजीरो सोचता था कि रेंगोकू ने तानजीरो, जेनित्सु, इनोस्के और लोगों की जान बचाने के लिए खुद को कुर्बान कर दिया था। तानजीरो भी उस समय टूट गया था, पर इनोस्के उसे हौसला देते हुए कहता था कि रेंगोकू ने हम पर भरोसा किया है, कुछ भी हो हमें जीना होगा। तानजीरो गियू को रोक कर कहता है कि क्या तुम साबितो के दिए हुए तोहफे का इस्तेमाल नहीं करना चाहते, जिसे सुनकर उसे पास्ट का एक सीन याद आता है जहां गियू और साबितो ट्रेनिंग कर रहे थे। गियू से वो पड़ा पत्थर नहीं कट रहा था जिसे काटने पर फाइनल सिलेक्शन में जा सकते थे। गियू कहता है मैं कितना कमजोर हूँ, मुझे तो मर जाना चाहिए, जिस पर साबितो उसे जोरदार चमाट लगाता है और गियू को याद दिलाता है कि उसकी बहन सुताको ने खुद की जान की परवाह ना करते हुए गियू की जान बचाई थी एक डीमन से। गियू उस वक्त को याद करता है जहां उसे सिर्फ ये याद आता है उसकी बहन की अगले दिन शादी थी, पर एक डीमन से गियू को बचाते हुए वो मारी गई। गियू इस बात को याद करके और दुखी हो जाता है और वहां से जाने लगता है। तभी तानजीरो को एक आइडिया आता है कि गियू को वो एक ईटिंग कॉन्टेस्ट में चैलेंज करेगा और अगर गियू हार जाता है तो उसे ट्रेनिंग में तानजीरो की मदद करनी होगी। अब ये एक ईटिंग कॉन्टेस्ट था तो इसमें बोलने की कोई जरूरत नहीं थी और गियू को समझाने के लिए ये परफेक्ट था। इसके बाद वो दोनों सोबा खाने चले जाते हैं। इसके बाद शिनोबू को दिखाया जाता है जो भागकर एक जगह पर आकर बैठ जाती है और खुद को शांत करने की कोशिश करती है। तभी पीछे से कनाओ उससे पूछती है कि क्या वो विंड हशीरा और ग्योमी के बाद उसके साथ ट्रेनिंग कर सकती है, जिस पर शिनोबू मना कर देती है कि वो इस बार हशीरा ट्रेनिंग में पार्टिसिपेट नहीं करेगी, जिसे सुनकर कनाओ थोड़ा उदास हो जाती है। फिर शिनोबू कहती है चलो अब हम ये बात करें कि कैसे हम उस डीमन को मारेंगे जिसने मेरी बहन काने को मारा था। या तमायो के घर पर एक कासुगाई क्रो आता है जो मास्टर कगाया का संदेश लेकर आया था। तमायो से पूछती है कि उसने उसका घर कैसे ढूंढा। वो क्रो बताता है कि उसने सबसे पहले उस मालिक को ढूंढा जिससे उसने ये घर लिया था, फिर यूशिरो के सेंसेस पर कंट्रोल करके वो यहाँ पहुंच गया। तमायो उससे पूछती है कि वो क्या चाहता है। वो क्रो कहता है क्या आप मुजान को मारने में हमारी मदद करेंगे? अगर हाँ तो क्या आप मास्टर के मेंशन पर आ सकती हैं? जिसे सुनकर तमायो घबरा जाती है कि डीमन स्लेयर कॉप हेडक्वार्टर में जाना होगा। वो ऐसा इसलिए सोच रही थी क्योंकि वो एक डीमन थी। अब एपिसोड 3 यानी चैप्टर 132 की शुरुआत होती है जब तानजीरो फुल रिकवर होकर हशीरा ट्रेनिंग में पार्टिसिपेट लेता है। सबसे पहले वो तेंजिन के साथ ट्रेनिंग करता है। तेंजिन और उसकी पत्नी तानजीरो को एकदम फिट देखकर खुश हो जाते हैं। 10 दिन बाद तानजीरो तेंजिन की ट्रेनिंग को पास करके तोकितो के पास जाता है। तानजीरो वहां पर भी काफी अच्छा परफॉर्म करता है। तोकितो और तानजीरो अब काफी अच्छे दोस्त बन गए थे। तोकितो तानजीरो को अगले हशीरा के पास जाने की परमिशन दे देता है। अभी सिर्फ 5 दिन हुए थे इसलिए तानजीरो थोड़ा चौंक जाता है। बाकी डीमन स्लेयर तोकितो से पूछते हैं कि क्या वो भी यहाँ से जा सकते हैं। उन्हें यहाँ 2 हफ्ते हो गए थे, जिस पर तोकितो उन्हें और ट्रेनिंग करने के लिए कहता है, जिसे सुनकर वो सभी दुखी हो जाते हैं। इसके बाद तानजीरो ट्रेनिंग के लिए अगली हशीरा मित्सुरी के पास जाता है। दोनों एक दूसरे को देखकर खुश हो जाते हैं। मित्सुरी की ट्रेनिंग के लिए सब लोग लड़कियों वाली डांसिंग ड्रेस पहन लेते हैं, फिर डांस और फ्लेक्सिबिलिटी की ट्रेनिंग करते हैं जो कि किसी नरक से कम नहीं था। फिर तानजीरो अगले हशीरा ओबनाई के पास जाता है जो तानजीरो का ही इंतजार कर रहा था। वो तानजीरो पर बहुत गुस्सा था क्योंकि उसे मित्सुरी ने बताया था कि तानजीरो और उसने ट्रेनिंग के वक्त काफी मस्ती की थी और ये बात ओबनाई को अच्छी नहीं लगती। वो तानजीरो को एक जगह पर लेकर आता है जहाँ बहुत सारे डीमन स्लेयर कॉप को बांधा रखा था। तानजीरो तो उन्हें देखकर घबरा जाता है और ओबनाई से पूछता है कि क्या इन्होंने कोई गुनाह किया है, जिस पर ओबनाई कहता है इन्होंने कमजोर होने का, ना सीखने का और मुझे इरिटेट करने का गुनाह किया है, जिसे सुनकर तानजीरो की हालत और खराब होने लगती है। इसके बाद तानजीरो की ट्रेनिंग शुरू होती है जहाँ उसे एक लकड़ी की स्वॉर्ड मिलती है। ओबनाई भी एक लकड़ी की स्वॉर्ड लेता है। ट्रेनिंग ये थी कि उनको एक दूसरे को हिट करना था, पर ये इतना भी आसान नहीं था क्योंकि चारों ओर डीमन स्लेयर कॉप लटके हुए थे और अगर स्ट्राइक मिस हुआ तो सीधा उन कॉप्स में पड़ेगा। बैटल शुरू होती है। ओबनाई अपनी वुड स्टिक से तानजीरो पर हमला करता है, वो भी 2 कॉप्स के बीच में से। तानजीरो ये देखकर चौंक जाता है कि ओबनाई अपने अटैक्स को बैंड कर सकता है जैसे सांप करता है। तानजीरो अटैक करने की कोशिश करता है पर वो उन कॉप्स की वजह से सही से अटैक नहीं कर पा रहा था। 3 दिन तक ट्रेनिंग चलती रहती है और तानजीरो खूब पिटता है, पर चौथे दिन फाइनली तानजीरो एक अटैक ओबनाई पर कर देता है जो उसके बालों पर लगता है और उसके बाल हल्के से कट जाते हैं। इसे देखकर ओबनाई तानजीरो को अगले हशीरा के पास जाने की परमिशन दे देता है, पर वार्निंग भी साथ में देता है कि अगर वो मित्सुरी के पास दिखा तो गया। तानजीरो सोचता है कि ये अभी भी मुझसे नफरत करता है और thank you कहकर वहां से चला जाता है। इसके बाद तानजीरो अगले हशीरा सानेमी के पास जाता है। उसके डोजो तक पहुंचने का रास्ता भूल भुलैया टाइप था। तानजीरो को रास्ते में जेनित्सु मिलता है जिसकी हालत बहुत खराब थी। वो तानजीरो से यहाँ से भागने के लिए मदद मांगता है। तभी सानेमी यहाँ आ जाता है जो उसे या तो ट्रेनिंग चॉइस करने के लिए कहता है या मौत, जिसे सुनकर जेनित्सु बहुत ज्यादा डर जाता है। सानेमी उसे चमाट लगा के बेहोश कर देता है और तानजीरो को उसे उठा के लाने के लिए कहता है। तानजीरो सानेमी से बात करने की कोशिश करता है, पर सानेमी कहता है दूर रहो, तुम मुझे पसंद नहीं, जिस पर तानजीरो तगड़ा जवाब देता है। वो कहता है मुझे भी तुम पसंद नहीं, तुमने नेजुको को तलवार मारी थी, और चौड़ में चलते हुए सानेमी से आगे चला जाता है। इसके बाद हमें सानेमी के ट्रेनिंग सेशन के बारे में बताया जाता है। सानेमी की ट्रेनिंग सिंपल और बहुत खतरनाक थी। इसमें सीधे एक दूसरे पर हमला करना है और ट्रेनिंग सेशन तब बंद होता था जब सामने वाला बेहोश हो जाता था। जेनित्सु आंख खोलते ही तानजीरो को पीटने लगता है कि वो उसको यहाँ वापस क्यों ले आया। फिर तानजीरो सानेमी के साथ ट्रेनिंग शुरू करता है। ओबनाई की तरह सानेमी भी तानजीरो पर रहम नहीं खाता और उसे बुरी तरीके से मारता है। ओबनाई तो उसे बीच में थोड़ा रेस्ट भी देता था, पर सानेमी तो तब तक नहीं रुकता था जब तक तानजीरो को खून की उल्टियां ना होने लगे या वो बेहोश ना हो जाता। दिन के अंत तक तानजीरो की हालत बहुत खराब हो गई थी। वो आराम करने जा रहा था, तभी उसे गेन्या और सानेमी की आवाज आती है। तानजीरो देखता है कि सानेमी और गेन्या बात कर रहे थे। सानेमी गेन्या को यहाँ से जाने के लिए कहता है और अगर वो यहाँ से नहीं जाएगा तो वो उसे मार देगा। अब चैप्टर 133 की शुरुआत होती है जहाँ सानेमी गेन्या को Demon Slayer कॉप्स छोड़ने के लिए कहता है। गेन्या कहता है कि वो उससे माफी मांगना चाहता है, पर सानेमी वहां से जाने लगता है और कहता है मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। गेन्या सानेमी से कहता है मैं अपनी पूरी ताकत से लड़ा था और मैंने एक डीमन को भी खाया, जिसे सुनकर सानेमी रुक जाता है और बड़े ही गुस्से में कहता है तुमने डीमन को खाया, और एकदम से गायब हो जाता है। गेन्या को कुछ समझ नहीं आता, पर तभी तानजीरो पीछे से आकर गेन्या को वहां से हटा देता है क्योंकि सानेमी गेन्या की आंखों को फोड़ने वाला था। वो दोनों दीवार को तोड़कर बाहर गिर जाते हैं, जहां जेनित्सु को लगता है कि सानेमी फिर से ट्रेनिंग के लिए आ गया। वो सबसे बेहोश होने का नाटक करने के लिए कहता है। तभी उसकी नजर तानजीरो और गेन्या पर जाती है। वो उन्हें डांटता है कि दीवालों को मत तोड़ो, सानेमी तुम्हें मार डालेगा। तभी सानेमी गुस्से में बाहर आता है, जिसे देखकर जेनित्सु तो डर के मारे रोने लगता है। सानेमी कहता है मैं गेन्या को इतना मारूंगा कि वो कभी रिकवर नहीं हो पाएगा। वो उसे एक ऑप्शन भी देता है कि अगर वो Demon Slayer कॉप्स छोड़ देता है तो वो उसे माफ कर देगा। तानजीरो सानेमी पर चिल्लाता है और कहता है कि वो उसे ऐसा नहीं करने देगा। तानजीरो कहता है तुम गेन्या पर दबाव नहीं डाल सकते, अगर तुम उसे अपना छोटा भाई नहीं मानते तो तुम उस पर हक नहीं चला सकते। वो ये भी कहता है कि अगर गेन्या Demon Slayer कॉप्स में ना होता तो हम कभी अपर रैंक के डीमन को हरा ही नहीं पाते। ये सुनकर सानेमी अब तानजीरो को पहले मारने की बात करता है और तानजीरो के पास आकर उसके पेट में एक मुक्का देकर मारता है, पर तानजीरो अपने हाथ को अड़ाकर इस अटैक को रोक लेता है, पर सानेमी उसे उठाकर नीचे पटक देता है। तानजीरो जेनित्सु को गेन्या को यहाँ से ले जाने के लिए कहता है। जेनित्सु चिल्लाते हुए कहता है मेरा नाम मत चिल्लाओ। तभी सानेमी अपनी किक से तानजीरो के कान को थोड़ा काट देता है। गेन्या सानेमी से कहता है कि तानजीरो का इससे कोई लेना देना नहीं है। तभी जेनित्सु उसे पकड़कर यहाँ से ले जाने लगता है और सानेमी के बारे में बुरा भला कहता है, जिसे सुनकर गेन्या जेनित्सु को जोरदार पंच लगाता है और कहता है मेरे भाई के बारे में बुरा भला मत बोलो। सानेमी और तानजीरो की लड़ाई शाम तक चलती है। सभी कॉप्स उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं। फिर तानजीरो को उसके कासुगाई क्रो से डांट भी पड़ती है उसे सानेमी के साथ ट्रेनिंग भी करने को नहीं मिलती। तानजीरो को दुख हो रहा था कि वो सानेमी और गेन्या के बीच में सुलह नहीं करवा पाया। जेनित्सु उसकी तारीफ करता है और कहता है कोई बात नहीं, तुम जो सानेमी के खिलाफ खड़े हुए वो काफी बड़ी बात थी। वो दोनों अब अगले हशीरा ग्योमी के पास जा रहे थे। जेनित्सु चिल्लाकर कहता है ये स्टोन हशीरा क्या पागल है, माउंटेन्स के इतने अंदर कौन घर बनाता है। तभी उन्हें एक वाटरफॉल दिखता है जहाँ कुछ demon slayer कॉप्स और इनोस्के उसके नीचे खड़े थे। तानजीरो और जेनित्सु ये देखकर डर जाते हैं। तभी पीछे से ग्योमी की आवाज आती है जो इन दोनों का welcome करता है। तानजीरो और जेनित्सु जब ये देखते हैं कि ग्योमी आग में बड़ी बड़ी लकड़ियों के साथ पत्थरों को बांध अपने ऊपर रखकर बैठा है, इन दोनों की तो बत्ती गुल हो जाती है। और इसी के साथ ये दोनों एपिसोड एंड हो जाते हैं। अगली वीडियो इस हशीरा ट्रेनिंग आर्क की लास्ट वीडियो होगी, उसके बाद फाइनल बैटल आर्क शुरू होगा। और हाँ, जो लोग कह रहे थे कि मांगा पैनल भी दिखाओ, तो मांगा पैनल की वीडियो इस चैनल पर आएगी, तो इसे भी सब्सक्राइब कर लेना। कमेंट्स में बताना आपको ये एपिसोड कैसा लगा, एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।
あらあら、さようなら。